तयार हो गया कॉमसा हमारा सादा-शामी ये अंडा-शामी तयार हो गया करो रहिए जाद करो मंड के जी ओ, खाओ, पीओ, मज़े करो असलाम अलेकम खावातीनों अज़रात और आप लोक सब कैसे हैं, खैरियसे हैं मैं हूँ जिशान और आपको मेरे इस चैनल पर एक बार पर खुश्याम दीद तो भई मंड के जी ओ, खाओ, पीओ, मज़े करो आज मैं आया हूँ नौर्थ नाजमाबाद, फाइव स्टार चौरंगी वाली जो पूरी स्ट्रीट फूड है जहां पे तरह तरह के खाने मिलते हैं, उन्हीं में से एक जबरदस सा प्यारा सा एक छोटा सा रेस्टरेंट है जिसमें स्टूडन दील के नाम से, जिसमें Shami बरगर है इनका special और इनका chicken. hazır औरे Aww, तो वो try करते हैं उसकी और आपको सब्सक्ते हैं कि आपका मेरा नाम मिर्जा जिबरान बेग जिबरान भी क्या चल रहा है यह चल रहा है यह चल रहा है यह चल बर्गर्स होते हैं अच्छा आपकी स्पेशलिटी क्या है स्पेशलिटी सर हमारी अलम्दोलिला वैसे तो सब कुछ है लेकिन अगर आप जैसा आप लाइक करें बीफ चिकन भी पर आपके पास ज्यादा होते हैं आप चीजी लाइक करते हैं तो हमारा बीफ का जो है स्वीच चीजी चिकन जो है वह सबर्दर और यह जो आपने बाहर प norgar होंगे 1000वाग हो गा विजाउट यह और य के साथ होगा धीन में यह इसके साद आप चाहे तो फॉर्टाइस ले सकता है चाहे तो और यहाग एक वह और स्यवटलेंटare ऊंड क्रिपिस्टिप सेंगी उसमें भी आप चाहे तो मीड़े लिए उसमें क्रिपिर रो लेगा सब्स ज्रिफ रो लेगा उसमें विए इगा उसमें विश्राइज या कोई भी पर्चेस कर सकते हैं और वो वह भी वह नहीं चीज बिल्कुल हम तेस्ट करके आपको बताएं कि आपका टेस्ट कैसा है प्रेश्ज को आपको आप करवा लिता है तेंक यू यह इंडे वाला आ गया यह साधा विदाउट एंड अंडा क्या बाद जबर्दस्त और यह आ गए हमारे चिकन स्ट्रिप और यह क्रिस्पी रोल बहुत शुक्रिया क्या नाम है आपका शाहजेव थेंक्यू शाहजेव तो भाई यह आ गए है हमारे चारो आइटम जो के इन् है भाई अंडे वाला बर्गर हम अचाहर चाहर यह और इसको अन्डे वाला ब्रगर यह बहुर ऑर फुल ऑर फुल आ ना भारी भरका मंडे वाला बर्गर है और इसके साथ इन्होंने सौस दिया है तो वो तो लगाने की जवुद मुझे नहीं लग रहा कि जवुद आपको पढ़ेगी और एक लेते हैं बाइट बिस्मिल्ला करते हैं अल्ला का नाम लेते हैं और आपको बताते हैं कि फ्लेम अगर आप सौस में लगाएं तो मेरा खाल है कि जाइका जो है और एन्हांस हो जाएगा यह लगा है हमने सौस और लेते हैं अब एक और बाइट बढ़ते रिया इंका जो शामी गबाब हैं इसमें गोश्ट के रेशे पता चलने आपको भाते हुए के शामी कबाब में मीट शामिल है और जाएका बहुत जबर्दस और डिलिशियस लग रहा है अब इनका साधा वाला भी ट्राइक कर लेते हैं साधा वाला करते हैं इसकी जो कॉस्ट है वह 170 रूपी इसमें सिर्फ अंडा शामिल नहीं है बाकी सेम वही चीज है मायनी स्केचप चटनी और शामी कब अब यह लेते हैं और यह टेस्ट करते हैं सॉस में लगाते हैं डिप करते हैं और यह बनाते हैं वाइट और इसको करते हैं खातके आपको ट्राइब करके बताते हैं हैंगी जो चटनी और जो सॉस का कंबिनेशन बन रहा है वह बहुत कमाल है और ब्रेड बिलकुल यह बन जो है वह बिलकुल फ्रेश है और बहुत अच्छा जाइका आपको दे रहा है जो यह ना इस चिकन स्ट्रिप भी है वह हम देखते हैं जिसकी प्राइज है वन नाइंटी नाइन रूपीज और उसमें देते हैं यह कुछ स्ट्रिप्स विट फ्राइज या कोल्ड रेंग तो इसको भी खाते हैं यह बोन लेस चिकन स्ट्रिप ट्राइए करते हैं मायनीज और सॉस के साथ बैए फ्राइज चिकन के तो मज़े ही अलगे और उपर से क्रिस्पी भी हो तो मज़ा दोबाला हो जाता है तो यह शाम के स्नेक्स के लिए बहुत जबरदस्त है हलकी पुलकी भूग में आप यह फ्लेवर फुल बर्गर डोनों चाहे आप साधा मंगा है या अंडे वाला दोनों फ्लेवर फुल और यह जो है फ्राइट चिकन बेचरीन है माशालला जाइका बता रहा है के कॉलिटी है और चीजें माशालला ओके है कि अक्सर जिस वाइल में तला जाता है वह वाइल भी आपको जाइके में डिफरेंस क्रिएट करता है तो यह ना ही कारी है ना आप तो जो है इसको करते हैं और इसको भी आप फ्राइज के साथ चाहें तो फ्राइज के साथ खा सकते हैं वन्ना कोल्लिंग के साथ भी मंगवा सकते हैं फ्राइज ना खाना चाहें तो फ्राइज ना मंगवाएं तो यह सारी चीज़ें आप इन्जॉय कर सकते हैं यह दि के इनका काफी हेवी होने वाले है कि काफी मोटा इसका साइज है और बड़ा साइज है है रόचνा intéressant लाज यह वो यह जो दूदर अबना रहा है वे दोड़ाज शावर में वाला भी है और बहूत अच्छा शाइका काप यह वाइट देहें आहा हाँ क्या हवार माशाएललह यह चारो आइटम जो है मेरे खालते वर्टेट हैं लेट के लियाज से भी और टेस्ट तो अगर आपने टेस्ट किया है तो जरूर कॉमेंट करके बताएं कि आपको यहां का टेस्ट कैसा लगता है मुझे तो सारी चीजों होगा माशाएललह अच्छा टेस्ट लगा है और रेट के लिया आज से आप पूरी स्ट्रीट फूड है इसकी रूकेशन जो है डेली स्वेल जो निहारी वाले उसी गली में आप पहली या दूसी इनकी शौप है रेस्टोरेंट है तो वहां आंके आप इन्जॉय कर सकते है घर पे मंवाना चाहें यह सारी चीजें तो घर पे भी मंवा सकते हैं नंबर स्क्रीन पर आ रहा होगा सारी डिटेल है एक आइटम हमने इनका जो बीव बर्गर है वह भी मंवाया है तो वह जैसे ही आता है वह भी टेस्ट करके आपको बताते हैं कि उसका जाइका कैसा है ठ आखरी स्विस्ट चीजी बीव बहुत शुक्रिया या ठेंक यू यह आगया हमारा एक स्पेशल इनका जो बर्गर है स्विस्ट चीजी बीव इसको करते हैं और और इसका भी जाइका देखते हैं कि वह थोड़ा दीदार को करें क्या बाद इसमें लग रहा है कुछ माशाला क्या वाद यह करते हैं हम इसको अच्छा इसमें जो मुझे नजर आ रहा है इन्होंने चीज डाला है सॉसेज डाले हैं बीव की पेटी है जो बड़ी वहतरीन और काफी बड़ा साइज लग रहा है और हैवी भी है तो और इसका बन भी गाले बन मेरे चेंज है कु जो के मिल रहा है फ्लेम हाउस पर इसको करते हैं टेस्ट बिसमिल्ला करते हैं अलगा नाम लेते हैं और बताते हैं कि इनका स्विश चीजी कैसा है जबर्दस बहुत सौफ और इनकर बीफ है ना बहुत ही कमाल का फ्लेवर दे रहा है आपको और इसके अंदर अले पीनो वगए भी इनोंने डालें और क्या कुछ है इसमें मैं बनते वे नहीं देखा विकिन काफी चीजें इसमें है और इसका सौस बहुत कमाल है बहुत सौ कुलसी जो एक और वाइट लेते हों और बताते हैं आपको और क्या फ्लेवर दे रहा है जो सौर्स लवर है ना वह तो इनका बीफ जरूर प्राइब करें और जो बहुत ही यार मैं यह देखा है कि बहुत नॉमिनल प्राइस में बहुत ही बहुत बहुतरीन कॉलिटी का और अच्छे साइस का बर्गर यह प्रीमियम बर्गर वह आपको यहां पर मिल रहा है तो यह आप घर भी मंगवा सकते हैं और यहां पर आके खाना इंज्वाइक भी कर सकते हैं फैमिली के साथ आ सकते हैं दोस्तों यारों के साथ आ सकते हैं इसी लोकेशन है बिल्कुल वीडियो के आपको कैसी लगी अच्छी लगी तो लाइक करें, अपने दोस्तों जारों से शेयर करें, टैक करें, यहां पहुंचें, बहुत क्रेजी आइटम्स हैं यार, बहुत टेस्टफुल हैं, फ्लेवरफुल हैं, और सबसे अच्छी वाज़ जो है, कॉस्ट में बहुत काता हुआ